बिहार विधान सभा में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदव मंगलवार को 211.49 सभाओं को संबोधित कर चुके थे इस दोरान अक्सर देखा गया कि तेजस्वी किसी मैदान स्टेडियम या स्कूल के मैदान में नहीं बलकि ऐसी जगहों पर सभाएं करते हैं जहां गेहूं की फसल कटने के बाद खेत खाली होते हैं दरसल इसके पीछे एक सोची शमजी रननीती है दरसल तेजस्वी आदव की राजनितिक लालू यादव की लीक पर चल रही है वो जहां आरक्षन पिछरा वर्ग और सवन विरोध की रननीती उजागर कर चुके हैं वहीं अपने पिता की तरह ही ठेट देहाती अंदाज ऐसा किया जाता है संजह कहते हैं कि आर्जेडी के समर्थोकों का बड़ा हिस्सा छोटे-छोटे फॉटे पॉकेट्स में भी है ऐसे में उनके जितनेकरीब जाय जाए उसका असर होता है बकॉल संजह यादव तेजस्वी आदव भी अपने पिता लालू यादव की तरह ही जमीनी नेता के तौर पर पहचान बना रहे हैं। लोगों से सीधा समात करने की कोशिश करते हैं और उनके बीच उपस्तित होकर अपना बना लेने की कोशिश करते हैं। दरसल बिहार की राजनिती में वर्ष 1990 के बार एक दौर ऐसा था जो पूरे देश से अलग था। इस दोरान लालू की ठेट गवई और बिहारी शैली से लोग हर दिन रूबरू होते थे। लालू का अपना स्टाइल था और वो जनता के बीच जाते थे। हसी ठिटोली करते और सामाजिक संदेश भी दे जाते थे। साल 1992-93 में कई बार वा पटना की सरकों पर निकले और गड़ीबों की बस्ती में जाकर बच्चों के बाल तक मुडवाए और साफ सफाई का संदेश दिया। देशी सैली, बदेश, अंदाज और माटी से जुरे होने के एहसास दिलाने का लालू अंदाज लोगों के जहन में आज भी जिन्दा है। लालू अंदाज को वह हर जगा फॉलो करते हैं। यद्यपी तेजस्वी यादव की कोशिश यही है कि लोग ना तो लालू यादव को भूलें और ना ही लालू स्टाइल को। सीम नितीश कुमार को पल्टू चचा कहना हो या पीए म मोधी को गरपर मोधी कहना हो ये सब ही लालू स्टाइल की कौपी ही लगते हैं। ऐसे ही आरक्षन आग्रा पिछ्रा और सवन विरोत की राजनिती भी लालू राजनिती का हिस्सा है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।